हेलो एवरीवन स्वागत है थ्वाड़ा आपने यूट्यूब चैनल स्रीके लर्निक दे उमीद कर दिया हैं तुछे सारे ठीक होगे क्या आपनी प्रेबरेशन होगे या टांग देना कर रहे होगे अज दा अपने यूट टापिक है यूटियो वीजूड एडर्स एंड मास्थ अवला टापिक आपने सिलेबस दे वी ते तौपिक नंबर थी टीचिंग पोटैशनल टैस्ट जड़ा की पनना नंबर ताना है ओदा टापिक नंबर थी है तोपिक नंबर टू दी वीडियो पर विडियो नो शुरू करों तो पहला अगर तुसी चैनल ते नवे हो तो चैनल नो सब्सक्राइब जरूर कर लिए क्योंकि इस चैनल ते तो आनो एटेटी एट्रस एक्जाम तो लेगे एटेटी केडर तक दी जुनिया भी वीडियो जने उसारी है पर फ्री ओफ कोस्ट पर वाइल करवाया जान गया तो पूरा से लेबल जड़ा कवर करवाया जाएगा शुरू कर देए अपनी वीडियो लूँ सब तो पहला जड़ा टॉपिक अपने को लांदा है ते अज आडियो वीजुवल एड एंड मास्ट देफिनिशन ती जड़ा करिए ता ओडियो वीजुवल एड फिंदे चीज है को सिंचार हाएग्पार जिघन taşर भीनिकेशन जिए आडियो नहिंना मतलब के रिठी कैमिशर को जह जाएगा जिदे नाल जान करी जड़ी ऐसी होर जड़ी ऐसी दिल्चस्प अत यादगार बना सकते हां एदे लए अपा पिक्चर्स दा, वीडियो दा, शार्ट, ग्राफ ऐहो ज़े शबना दी वर्तों करते हां कम्निकेशन हो जादा बैतर बना दे लएंग, वाख वाख वाख, यडियो सी सिखनशैरियानों पूरा करते हां यह नहीं पूरा करने लएंग, जिनल्यां आपा वर्तों कर दी हां यहाँ अपना आडियो वीज्वल एड केंदी हैं आडियो वीज्वल एड क्लासिफिकेशन अडियो वीज्वल एड तेन पर कार्दे हो जादे हैं जिदे वी सब्सक्राइब पहला ओडियो एड करिए अधर बेच सिर्फ आपानों चीजान जिडियां सुनाई दिन्दिया है जिवे टेप रिकॉडर हो गया, रेडियो हो गया, चीजान जडिया सुनाई जाली है वीजुल एड़ जिटी अधर निपर करिये ता है तो चीजान से रफ वेच सकाओंने हैं यानि कि सिरफ वेख कि उन्हों समझ सब देया है जिवे की चार्ट हो गए, माडल हो गए, हाना ता अगल यहां चीज़ा जड़िया हो निया, वीजुल एड्स दे बिच आर गिया, ऑडियो वीजुल दी काल करिये, ते दे बिच आवाज भी हो एगी, ते वीजुल चीजा में कि उनके यानि के सिरू वेख भी सक देया, जीदी की वधिया सब तो उदारन हैंगी है फिल्म, फिल्म दे विच की उन्दा है, पिक्चर चाल भी रही होंदी है, सानू अवाज भी आ रही होंदी है, जीदेना चीजा नो समझना, जानकर इनो इकठा करना हो और इजी हो जा पर पाइंट आदा है, बहतर समझ, जदो में अपना चीजा नो यूज करने हैं तो बच्चे दी जडी अंडरस्टेंडिंग पावर है, वाद जान दी है, बच्चे साही टांग न समझ बानता है, इनक्रीज अन्येजमेंट, बच्चे दी जडी शमूलियत है, वाद जान द क्लारिटी थी सिंपल सिटी, बच्चे नो हर एक टॉपिक दी क्लारिटी हो जान दी है, यूनिवर्सल लैंगुबे जे एक जेही पाशा है दे विचे यूज हो दी है, कि जिडना हर एक बच्चा जड़ा नो समझ सबता है, प्योंकि पिक्चर चाल रही है, नाल आपा उनो चीजान सुना रहे हैं, तो फिर सीजान समझ नहीं एजी हो जाती है, अगे गल करने है, अड़ा एक लर्निंग स्टाइल है, यूनिवर्सल लैंग बच्चा नो सिखना इजी कर लनदा है, अड़ाप्ट कर लनदा है, फिर मेंब्रेबिलिटी, बच्चे दी याद रखन यो सही टागना ले एक्स्प्रेस कार पालता है, क्योंकि उन्हों क्लारेटी हुदी है, क्योंकि उन्हों की चीज सुनी है, फिर एफिशेंसी, गल्ती दे जड़े चांस में, वो काट जान देने, फिर एना बच्चे दी रियल लाइफ कंटेक्स होंदा है, यानि कि जो भी करनिया चाहिए आपने लर्निंग फॉइंट दे विच्टे ओ और क्रियेटिव थिंकिंग्स भी कर पालती है, अग्या कर दिया है, अबजेक्टिव ओडियो वीजुल से एड, अबजेक्टिव की नहीं, यानि कि इना मेन मोटिव की है, कि जो आपना नों यूज करते हैं, अधियापक नों लडिन दी सहायता परदान करके अधियापन सिखन परनाने नों परबावशाली बनाना, बेसिकली ओडियो वीजुल एड दा बेसिकली काम की है, कि एटीचिंग लर्निंग प्रोसेस नों होर की बनाता है, एफेक्टिव बनाता है, क्योंकि टीचर जदो है कि क्लास्रूम दे विच इन्वोल्मेंट वाद जानती है, सही अते पारदर्शी संचार्द्वारा विदार्थिया नों परदर्शन नों वदाना, यानि कि सही अते सही टांग देना कम्नीकेट करके बच्चिया नों की करना आप देना टॉपिक है वो प्रेजेंट करना, अ प्लैनिंग करता है तो उदे विच एड़ गरता है ओडियो विज्वल्स एड़नों जी देना टीचिंग दे विच काफी जादा है एल्प हुंदी है टीचर्शन वितियार्थिया नों चंगे दर्शक बनन दे लई उच्छाहिद करता है बच्चे जो अदो ऑडियो विज् उर्वल्स एडीच कर लेकाने हैं बोला पा आपण पर्ल мор केक्टिया एग्युद को विज्वल्स एड़नों कारेथा काफी इन अल्यारु उदुद कीनुवर्गी कर दूदेया नहीं इन आपन पर ऑबसेशा नों कीदा टीचिंग सन्ग और मो ποोल्त से ब interf 77 नों साeger 25 आपा सुनिया हो या हैं ते पढ़िया हो या ले विच ऑफ दा फॉल्मेंग इस नॉट एग्जामपल ऑफ ओडियो वीज्वल एड उन तुसे देखो अनाने की क्या की नीचे दिते गी विचों केड़ा ओडियो वीज्वल एड नहीं है तुसे देखना है कि भी किले नाल पा पांसर मिलेगा देखो उन अधेच की है फ्लिप चार्ट प्रोजेक्टर थे प्रोड कास्ट थे वाइट बूर्ड उन फ्लिप चार्ट की हुंदिया है एदेवेच भी पिक्चर्स हुंदिया है ते पिक्चर्स डियों मूव कर रही हैं उन दिया जीदे नाल एजड़ा वीजवल काउंट होएगा क्योंकि अधेवेच की उन देख पिक्चर चाल रही हुंदिया नाल अवाज भी आ रही हुंदिया है प्रोड़कास्ट की उन दिया है पॉड़कास्ट भी एक परकार दी ओडियो वीजवल एड ही है परन्तु वाइट बॉर्ड जेड़ा ओडिय वीजवल एड नहींगा क्योंकि अधेनल अवाज नहीं आदी नाहीं पिक्चर चड़िये मूवेबल हुदिया है इसलही डी ऑप्शन की आएगा करेक्ट होएगा अगे चल देहां क्वेशन नमबर टू ते वट इस दा प्राइमरी परपस ओफ यूजिंग ओडियो वीजवल एड दी वर्तो करन दा की उतेश है क्यों आपा ओडियो वीजवल एड नूँ जड़ा यूज करते हां उन आना विचे जिनियां भी आप्शन्स होने ना उन्दे विच्छ आपा बेस्ट आप्शन नूँ करेक्ट करना होएगा क्योंकि हर एक आप्शन आपानू क देख दियां क्योंकि अपर इंट्रस्ट आड करना है तो मेक प्रेजेंटेशन लोंगर प्रेजेंटेशन उन लंबा वना दिली वर्तो किती जान दिया नहीं ऐस तरह कुछ भी नहीं हुंदा तो इन्हांस दा अंडरस्टेंडिंग एंड रिटेंशन ओफ इन्फोमेशन ज दो रिप्लेस दा नीड ऑफ स्पीकर यानि की जड़े स्पीकर दी नीड नू बदल दिता जावी ऐस तरह दा भी कुछ नहीं है गा तो ओडियोस नू एंटर्टेंड करना साथा मोटिव तह है पर सब तो ज्यादा मोटिव आपना की एगा है कि एंडरस्टेंडिंग कॉंप्लेक्स स्टेटिकल डाटा उनुट के ने भी केडा ओडियो वीश्वल एड है जेटनों आपा यूज कार सकते हां किसे कॉंप्लेक्स स्टेटिकल डाटा नू प्रेजेंट करने ले देखों किसे वी परिकारबड़ा डेटा है ना उनुट अपा चार्ट ते ग्राफ देनल वी प्रेजेंट करांगे ना तो बहुत सही टांग ना समझ आएगा वीडियो दे थुरू हैंड डाउट्स दे थुरू ते पावर पॉइंट स्लाइट्स दे थुरू अपानू सही चीजा समझ नहीं आनिया जदो तक आपा उनना दे चार्ड या ग्राफ नमबर 4 ते यह अपना question नमबर 4 है which of the following is non-projected audio-visual aid होनों कहते है भी केड़ा non-projected audio-visual aid है तो अनों पता लाग गया होएगा overhead project जड़ा है ओ audio-visual aid है LCD projector audio-visual aid है slide projector audio-visual है बट white board जड़ा है ओ audio-visual नहीं है तो option की आएगी d option आएगी question number 5 ते move कर दे है the mass communication process involved the transmission of information to केंदे है जन तक संचार परकिर्या वेचे जान करी दा परसारन शामल हुदा है की दे वेचे शामल हुदा है यानि की mass communication अपा परसारन दे वेचे कि वे information जनों जड़ा परवाइड करवानिया या कि वे अपाउन अधा परसारन शामिल कर दिया केंदे एक select group of individual किसे व्यक्तिगत चुनिया हुदा है समूर दे दिनने या small audience ताक ही आपा information पचाने या large ते diverse audience ताक है ननों लेके जाने या ता या फर local community ताक ही लेके जाने या परकेरिया नों शामल कर दिया तो जदो mass communication हुंदा है ता आपा एक विशाल अते विभिन दर्शका तक आप दी information पचान दी कोशिश कर दिया तो एस परकार दी information उदे ज़े एड की की जाने या ना ता पा छोटी audience तक ले जाने हा ना ही आपा selected तक ले जाने हा ना ही सिर्फ लोकल तक लाएके जाने हा तो option किया आएगी option number C होएगा अगे चल दे हां which of the following is a form of mass communication that usage printed material to reach the audience के ने जन तक संचार पर किरिया वेचे जान करेदा परसारन शामल हुंदा है ये ना पचाबी दे वेचे पुराना ही हो गया टाइप हो गया ता एथो देख रहे हैं आपा question सिद्धा which of the following is a form of mass communication that use printed materials देखो printed material नो आपा audience तक रीच करवान देले किना दा यूज कर देया printed material देले radio ता यूज नहीं हुंदा television भी यूज नहीं हुंदा podcast भी यूज नहीं हुंदा के यूज नहीं हुंदा है news paper हुंदा है एदनाली आपा mass communication कर देहां written format यानी कि printed format दे वेच आपा audience तक पहुंचांते हां अगे चल दे हां which audio visual aid is the best suited for engaging auditory learner in a presentation यूज पेशकारी वेच auditory सिखन वाले जिननानों सिरफ सुनन दा ही है उदे लिए अपर किना चीजां दी वर्तों करांगे देखो powerpoint slides ता सिरफ आपनों वेखंदे काम आंगिया auditory काम नहीं आगिया flip chart भी जड़ा है ये भी काम नहीं आएगा की काम आएगा auditory दे लही videos काम आजानगे हां handouts भी काम नहीं आएगे की काम आएगा video काम आएगी अगे गल कर दे हां which is the purpose of using audio visual aid in mass communication के लिए audio visual aid धा mass communication दे वेच की एक परपस है ता एदे वेच के लिए to encourage one way of communication one way communication नूँ help करना नहीं one way communication mass दे विच नहीं आनदा to make the content more complicated content नूँ more complicated करन दे लाई नहीं audio visual ता होर easy करदा है na to help the audience process information easily यानि की लोग का ताक जड़ी information है वो easily पचाई जा सके इसलई आपा है एदा एक purpose बनाने हां audio visual aid धी वर्तों करने हां अगे जाल रब दिया question number अपना question number सीगा ए 5th, 6th, 7th, 8th और 9th question number 9 which of the following is an example of interactive audio visual aid interactive audio visual aid की हो सकता है और interactive visual aid की होएगा videos, slide presentation, virtual reality experience या फिर whiteboard देखों उन तो सी ना एथे slide presentation ते whiteboard ता कट दोगे पर तो आड़ेकोल doubt की रहेगा किसी video लईए या फिर reality experience लईए ता एदे विचो दोना विचो heavy option की है reality experience क्योंकि आपा ये reality experience नो नाल लएके चलांगे ता बच्चा जड़ा है या फिर सामने वाला परसन हो जल्दी चीज़नों समझ पाएगा जल्दी information नो ग्रास्प कर पाएगा question number 10 ते move कर दे हां mass communication can reach vast audience through the various channels as accept okay लिए ज्यान संचार ज्यान संचार मतलब किया कि भी पूरे जड़े वर्ड दे विच आवदे communication करने लई केड़े केड़े चैनल ना मतलब बाख बाख चैनल ना रही है सी आवदे जड़े ने वीउज जड़े ने या फिर आपने इंफोर्मेशन हो प्रोवाइड करवा सकतिया सिवाए कि दे तो face to face communication तो क्योंकि face to face communication तो सिर्फ हैं होएगा ना कि मैं सिंगल सिंगल पर्सन को जामा इंटरनेट थरू मैं मालो कोई भी चीज़ पोस्ट किती तो मास कम्मिकेशन तो बहुत सारे लोका तक पहुँझेगी टेलिवेशन में कोई इंटरव्यू दे दिता तो तो ते भी चला जएगा रेडियो ते भी कोई भी मैं अनॉंसमेंट कराती फेर भी मास कम्मिकेशन हो जएगा बट face to face कोई भी मास कम्मिकेशन नहीं होएगा अगे कर दिया हैं विच ओडियो वीजवल इस कॉमनली यूजड इन लाइव प्रेजेंटेशन तो डिस्पले टेक्स और इमेजिज टू दा ओडियंस की कहन दिया है के दे दर्शका नूं टेक्स जा चितर परदर्शित करन दे लई लाइव प्रस्तुती विच केड़ी ओडियो वीजवल साहिता आम तोड़ते वर्ती जान्दी है ता एदे लही आपा की वरतांगे जेकर आपा लाइव प्रेजेंटेशन दिखा रहे हां टेक्स इमेजिस दे ओडियंस नूं ता स्लाइड प्रोजेक्टर दी वर्तो किती जाएगी पोड़कास्ट भी नहीं तर सथी जांग संचार केड़ा रूप जीडा सई आसल समय त गालबात लिभाज़ झाहां यानिकि साई ता Whitmer नाज़ पर न्हां होईगा रेडियो नहीं होईगा निउस पेपर नहीं होईगा चलता है जान सब्कनों पींपकर पिक्ष्छे हैं इंटर। दे मुकाबले वेच क्योंकि इंटर्नेट थे कि उन्दा मालों हुने कोई कटना होई इंटर्नेट तेक जने ने पोस्ट कर देती तो काफी लोग कहां तक पहुंच जादी तो रियल टाइम इंटरेक्शन हो जान्दा ओडियंस देला बट टेली वीजन ओप्शन ता सही हो तांड थो ठीक है अगे चलभे हैं दा अफैक्टिवनेस ऐफ ट्व sucked की हो जा है या फिर ओडियंस दे साइज थे या फिर क्यालिटी ओफ एकुंपवालिटी ते या फिर depths आफ टोपिक कि Ze यहांनि कि यहां कि या खिवालिटी ड़ा मेंट दा उडीक औप क्यूपवालिटी डीपवालिटी डिपेंट लीए क्या फिर गॉलिंड तरह या स्वेटिक अग र ते hi सवर्ऋ, म संसाघ़नी के सब्सक्राइए, मसस्टाइब धी सपहाзд들况, म सबस्टेज सब्सक्राइए, ते इंट्रापर्सनल भी नहीं हुदी एदे वेचा आप दी इन्फोमेशन नूँ पब्लीक तक पुचादें हाँ अगे कल कर देया नेक्स्ट पेस्टन ते विच ओडियो वीजुवल विच ओडियो वीजुवल एड इस मोस्ट सुटेबल फोर डेमोंस्ट्रेशन अस्टैप बाइस्टैप प्रोसेस केंदे कदम दर कदम पर किर्यादा परदर्शन करन दे लही केडी ओडियो वीजुवल चीज दी वर्तों किती जादी है तो यह अदे लही ओडियो रिकॉर्डिञ फ्लो चार्ट्स या हैन्डाउर्स या फिर ओवर हैडेट प्रोजेक्ट तो किना दे वर्तों किती जाएगी जहीत इकल आप स्टैप बाइस्टैप चीजा नू चलाना हे एक्सचेंजिंग परस्नल मेसेज बीनन इडिविजवल यानी की करो जड़े परस्नल मेसेज और आपा की अदान प्रदान करना सब्रेडिंग रोमर्स और मिस इंफरमेशन आप मिस इंफोमेशन तरह नहीं करांगे, पर्सनल ऑप्शन भी कड़ी गई, कि परमोट कल्चर रेंड डैवरस्टी और डैवरस्टी और अंडरस्टेंडिंग, हाँ, आप आफ दा कल्चर परमोट कर सकते हैं, आधी अंडरस्टेंडिंग नो जड़ा है प्रिजन करने लाई क्वाइब आपने फॉल्विंग इस एन एडवांटेज ओफ यूजिंग ओडियो वीजुल एड़्स इन प्रेजंटेशन इन प्रेजन देशन देवेच आप ओडियो वीजुवल एड़्स दी वर्तों करदें हां ता अधन लेक फाइदा है ता आप आप अड़ांटेज एड करन दिनल साथी ओडियंस दी अंगेजमेंट वादिजन्दी आपा पिछे पाड़े किया इसी यह ता बाकी ऑप्शन था सिद्धा इकटिया गया अगे गाल कर देया मास कम्निकेशन केन है सिगनिफिकेंट इंपेक्ट ओन किने मास जड़ा जनतक संचार है एन अधा महत्तव पूरण परभाव की हो सकदा है देखो लोकल कम्यूनिटीज वाला चाट देए गलोबल इशूज हो सकते हैं क्योंकि आप मास कम्निकेशन दी गाल कर देपिया इंडिविजुल फिर प्राइवेट चीज आगी प्राइवेट मैंटर फिर सिंगल परसन लई आ गया तो ऑप्शन की आएगी बी ऑप्शन करेक्ट होएगी अगे चल दियां दा यूज ओफ ओडियो वीजुल एड इन एजुकेशन केंट कैने ओडियो वीजुल दा यूज एजुकेशन प्रेस नहीं करदा टीचर नो एक ही करदा है बच्चे दी कंप्रिहेंशन ते रिटेंशन अबिलिटी नो इंप्रूव करदा है अगे गाल कर देयां विच आफ दा फॉल्विंग इस अ मौडरन फॉर्म ओफ मास कम्मिकेशन देट अलाव यूजर तो क्रियेट डिस्ट्रि पीडिया आएगा ना न्यूस पेपर आएगा ना जेड़ा रेडियो आएगा ना टेलीविजन आएगा इदली ऑप्शन नंबर की आएगी सी करेक्ट होएगी तो एथे आपने 20 क्वेशन खतम उन्दे हैं उमीद कर दी हां तो आनू वीडियो पसांद आई होएगी एक एक क्वेशन नो तुसी बादबार पढ़के देख लाए ना इस क्वेशन दे बेच में हर एक प्वाइंट नो कवर करन भी कोशिश किती है तह दे विचों में पड़ा पेपर टेड़ा बनेगा तो नीड कर दी हां तो आनू सेशन पसांद आया होएगा सेशन पसांद आया एस तो इलाबा अगर अनुएना दी पीडिएफ चाहिए आने तो दुसी दिस्क्रिप्शन बॉक्स दे विच दिते होए लिंक्स दोते क्लिक करके और उना दी जड़े चैनल्स दे वट्सप ब्रूप बने होए है उना दू ज्वाइन कार सकते हो तो तो आपने पीडिएफ सब बगेरा मिल जाने है उमीद करती है कि दुस्या परी त्यारी इंगों ऐसे तरीके दिनाल पढ़िया बनाई लगते होगे नेक्स्ट वीडियो दिनाल आपा मिला आंगे जल्दी ही सेम टाइम ते